आज हम एक नई चीज ऐड ऑन करेंगे, that is EYE EXERCISE, आंखों की एक्सरसाइज। नेक्स्ट टाइम हम ऑडियो भी करेंगे, लेकिन आज हम करेंगे EYE EXERCISE. तो EYE EXERCISE के अंदर आप क्या करने वाले हैं, आपकी स्क्रीन पे कुछ दिखाई देगा, उस स्क्रीन को आपको फॉलो करना है। क्यों करते हैं EYE EXERCISE? कोई बता सकता है EYE EXERCISE करानी क्यों जरूरी है? किसी को थोड़ा अंदाजा है? किसी स्टूडेंट को हाथ उठा के बताए कि EYE EXERCISE क्यों करानी चाहिए, आईज की मूवमेंट क्यों करानी चाहिए? ओके, चलो मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूं। हम जब आपकी फिंगर्स की एक्सरसाइज कराते हैं तो फिंगर्स की एक्सरसाइज आपके लेफ्ट और राइट ब्रेन को बैलेंस करने में और आपके न्यूरॉन्स की स्पीड को फास्ट करने में हेल्प करती है। किस चीज में हेल्प करती है? लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन को बैलेंस करने में और न्यूरॉन्स की स्पीड पे। न्यूरॉन्स मतलब जहां से आप इंफॉर्मेशन को, जानकारी को अपने दिमाग तक पहुंचाते हो, उसको फास्ट करती है। अब आपके स्क्रीन के सामने कुछ अल्फाबेट्स आएंगे, कुछ डिजिट्स आएंगे, मैं आपको करके दिखाता हूं क्या आएंगे। आपको मेरे साथ साथ आपको अपने आप रिपीट करना है और लाउडली, मतलब जितना चिल्ला सकते हो चिल्लाओ, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा लाउडली बोलना है, मेरे तक आवाज आनी चाहिए आपकी, मतलब आपके स्कूल से दिल्ली तक आवाज आनी चाहिए, इतनी लाउडली आपको बोलना है, लेकिन स्पीड में बोलना है। मैं आपको करके दिखाता हूं। EYE EXERCISE number 1, 0 8 Z 9 not U D 1 4 0 E wow now 3 cow fish wish mom egg cycle. Very good, stop. आप ये एक्सरसाइज आप स्टार्टिंग से करेंगे, मेरे आप सब लोग रिपीट करेंगे, कोई रुकेगा नहीं। द्रोणाचार्य मुबारकपुर, कमर सीधी करके बैठेंगे सभी। Make your spine straight, very good. और आपको यह देखना है कि आपकी आंखों से कोई भी अल्फाबेट या डिजिट या कोई पिक्चर, तस्वीर, कलर मिस नहीं होना चाहिए। पॉइंट टू बी नोटेड, अपने दिमाग में बसा लो। अपनी आंखों को इतना तेज करना है कि स्क्रीन पे जो भी दिख रहा है आपको सब बोलना है साथ साथ, मिस नहीं होना। Let's play EYE EXERCISE number 1, start करें।
जल्दी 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 जल्दी। शांति शांति। क्या हुआ? इतने सारे अल्फाबेट्स बीच में छोड़ दिए आप सभी ने। किस किस बच्चे के छूटे थे? सच बताना, ईमानदारी से हाथ उठाओ जिसके छूट रहे थे बीच में। अब देखो, आप सभी ध्यान से सुनो, हाथ नीचे कर लो, हाथ नीचे कर लो, सबके छूट रहे थे, हाथ नीचे करो बेटा। एक चीज, हाथ नीचे करो सभी, हाथ नीचे करो, वेरी गुड, हाथ नीचे करो। BKN, hands down, thank you, thank you, thank you. Okay, अब ध्यान से सुनो मेरी बात, मेरी बात बिल्कुल गौर से बिना एक दूसरे को परेशान किए सुनेंगे। हमारी आँखों की जो स्पीड है किसी भी इंफॉर्मेशन को, जानकारी को अपने दिमाग तक पहुँचाने की, वो जब तक स्लो रहेगी तब तक हम पढ़ाई में फास्ट नहीं हो सकते। क्लास में बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको दो से तीन बार में याद हो जाता है, वो क्लास में इंटेलिजेंट बच्चे कहलाते हैं। बहुत से बच्चे ऐसे मिलेंगे जो पाँच से सात बार में याद करते हैं, वो एवरेज स्टूडेंट्स हैं। कई बच्चे सुपर इंटेलिजेंट होते हैं जिनको दस बार के बाद भी कुछ समझ में नहीं आता। अच्छा, कितने बच्चे सुपर इंटेलिजेंट है यहाँ पे जिनको दस बार के बाद भी समझ में नहीं आता? हाथ खड़ा करके बताए। हाँ, अरे मतलब ये क्या तरीका था? नहीं, किसी ने नहीं उठाया। अब ध्यान से, अच्छा हमारे पास कौशल्या में एक बच्चा है, यस, ओके स्टूडेंट ध्यान से सुनो।
कोई जादू नहीं है, मैजिक नहीं है, सिर्फ हमारी आंखों की स्पीड रीडिंग की जितनी फास्ट होगी, हमारे याद रखने की कैपेबिलिटी भी उतनी फास्ट होगी। हम सबसे पहले अपनी देखने की और रीड करने की स्पीड को बढ़ाएंगे, थ्री टाइम फास्ट करेंगे। तो ये स्पीड होनी कितनी चाहिए? आज आप सभी ये काम करेंगे, जैसे ही आपको खाली टाइम मिलता है स्कूल के अंदर, घर के अंदर, कभी भी, आप सभी एक बुक लेके बैठ जाओ, नॉर्मल बुक, कोई भी नॉर्मल बुक लेके बैठ जाओ, ओके। जो भी बुक आप लेके बैठोगे उस बुक को टाइमर नोट करो, स्टॉप वॉच लगाओ, टाइम नोट करो कि एक मिनट में कितने वर्ड्स, वन मिनट में कितने वर्ड्स आप कर पा रहे हैं, एक मिनट में कितने वर्ड आप कर पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं। सिर्फ पढ़ना है, याद नहीं करना है। याद रखिए, याद करने के लिए कभी मेहनत नहीं करनी पड़ती, याद हमारा दिमाग अपने आप करता है, उसे सिर्फ सही तरीके से जानकारी को दिमाग तक पहुंचाना है, वो मैं सिखाऊंगा आप सभी को। मैं एक घंटे का काम 20 मिनट में कैसे होता है वो सिखाऊंगा। तो अब हमने 100 वर्ड्स पर मिनट, याद रखें 100 वर्ड्स पर मिनट, एक मिनट में 100 शब्द, एटलीस्ट एक मिनट में 100 शब्द हमें पढ़ने हैं एक बुक में, पहले हफ्ते में। यह है हमारा फर्स्ट वीक। सेकंड वीक में हमें 120 वर्ड्स पर मिनट, मतलब 120। आपका कुछ अलग से नहीं पढ़ना, जो स्कूल में पढ़ रहे हो वही पढ़ना, जो क्लास में पढ़ रहे हो वही, लेकिन जो एक्सरसाइज मैं करवा रहा हूं ये एक्सरसाइज आपको बार बार करनी है। एक दिन में मेरी सिखाई हुई हर एक्सरसाइज कम से कम 10 बार करनी पड़ेगी। मेरी कोई भी एक्सरसाइज मुश्किल नहीं है जिसमें आपको तकलीफ हो, आप बोर हो जाओ। हर एक्सरसाइज इंटरेस्टिंग है, एंटरटेनिंग है, आपको मजा आएगा, लेकिन आपको करनी पड़ेगी एटलीस्ट 10 टाइम्स। तो सेकंड वीक में हमें 120 पे पहुंचना है, एक मिनट में 120 शब्द याद करने हैं। अपनी रीडिंग की स्पीड को कैसे फास्ट करना है उसकी एक और एक्सरसाइज आपको सिखाऊंगा, लेकिन इसमें कोई भी वर्ड नहीं होंगे, कोई डिजिट नहीं होंगी, कोई कलर नहीं होगा, कोई पिक्चर नहीं होगी। इसमें एक डॉट होगा, उस डॉट, वो डॉट कभी इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा, कभी इधर भागेगा। आपको अपनी आईज को उस डॉट के ऊपर जमाए रखना है, ठीक है, डॉट के ऊपर जमाए रखना है। तो हम EYE EXERCISE number 2 स्टार्ट करेंगे, कमर सीधी करेंगे सभी, and let's play eye exercise number.
दोनों हाथों को दोबारा रब करेंगे सभी, अभी किया था ना हमने, दोनों हाथों को जोर से रब करेंगे, गर्म हो जाएगा। एक लंबी सांस लेंगे, आंखें बंद करेंगे, आंखों पे रखेंगे और धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए आंखें खोलेंगे। वेरी गुड। अब, अब जो बच्चे इसको रेगुलर प्रैक्टिस कैसे करोगे, अभी जो एक्सरसाइज आई थी इसको रेगुलर प्रैक्टिस कैसे करोगे घर पे, अपने अंगूठे को ऐसे सामने लेके आओ सभी बच्चे, इसकी रेगुलर प्रैक्टिस कैसे करेंगे? अंगूठे की जो नाखून है आपका, अंगूठे का ऊपर वाला जो नाखून है छोटा सा, उसको ध्यान से देखे, सिर्फ नाखून को, पूरे अंगूठे को नहीं देखना, सिर्फ छोटे से नाखून को देखना है। जिनका नहीं है वो ऊपर वाले हिस्से को देख ले बस। और उसके बाद धीरे धीरे बहुत स्लो मोशन में इसको लेफ्ट में लेके जाएंगे या राइट में लेके जाएंगे, ऊपर की तरफ, ऐसे नीचे से ऐसे ऊपर की तरफ। अंगूठे को देखते रहें, उस नाखून से नजर नहीं हटनी चाहिए आपकी। और फिर इधर हवा में एट बना लो या इंफिनिटी का सिंबल बना दो। अब इसको रख देंगे नीचे, ये हाथ नीचे चला गया। अब इस हाथ को ऊपर उठाएंगे एंड सेम इस तरह इसके नाखून को देखेंगे। नजर नाखून से हटनी नहीं चाहिए, सिर्फ नाखून पे नजर रहनी चाहिए आपकी, आपके आगे पीछे नजर नहीं जानी चाहिए। फोकस जो है वो नाखून पे रहना चाहिए। हवा में इंफिनिटी बनाएंगे। वेरी गुड कौशल्या, ढंग से करेंगे, थोड़ा गैप बना लीजिए आप बच्चों। कौशल्या वर्ल्ड स्कूल, एक दूसरे को हाथ लग रहा है आपका, आप साइड हो जाओ थोड़ा सा। वेरी गुड। अब नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं, सभी स्टूडेंट ध्यान से देखेंगे। अभी हम एक बॉल वाली एक्सरसाइज करेंगे, EYEBALL EXERCISE बोलते हैं इसे। इसके अंदर एक बॉल आएगा, वो अलग अलग इमेजेस लेगा। EYE EXERCISE number four, eye ball exercise. हम EYEBALL EXERCISE करेंगे, एक बॉल आएगी, पहले डॉट आया था, ट्रायंगल दिखा था आपको, एक रेक्टेंगुलर शेप थी। अब की बार आपको क्या दिखाई देगी, एक बॉल दिखाई देगा, सर्कल दिखाई देगा। तो हम प्ले करते हैं EYE EXERCISE number four and सभी का ध्यान स्क्रीन पे, स्क्रीन पे ध्यान, इस बॉल पे फोकस करेंगे।
Very good.